देखिए, दिल्ली के mangolpuri में मुस्लिम युवक की हत्या हो गई और गणेश पूजा में शामिल होने पर कुछ लोगों ने उस पर हमला बोल दिया। चाकू से हमला किया गया जिसमें अरमान नाम के युवक की मौत हो गई है, यह जानकारी सामने आ रही है। फरदीन के दोस्तों ने उसे गणेश विसर्जन में शामिल होने के लिए बुलाया था, वो गया और किसी ने चाकू से उस पर हमला कर दिया। चार लोग जख्मी बताए जा रहे हैं। तो ये बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से, जहाँ गणेश विसर्जन में शामिल हुआ था अरमान, और देखिए इसमें चार लोग जख्मी तो हैं, एक युवक की आ, चाकू से हमला किया गया और ये बड़ी खबर हत्या की। इस पर ज्यादा जानकारी हासिल करते हैं, अपडेट लेते हैं, सीधा हिमांशु का रुख करते हैं। हिमांशु, क्या जानकारी मिल पा रही है, क्या कह रही है पुलिस? हिमांशु।
देखिए, पुलिस का ये कहना है कि ये पूरा जो झगड़ा शुरू हुआ था, ये जो झगड़ा शुरू हुआ था उसके पीछे की वजह थी बाइक पे टच होना, और यही वजह पुलिस की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट जो जारी किया गया है उसमें बताया गया है। लेकिन जिस युवक की मौत हुई, जो कि बीए फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, 22 साल का अरमान, हमने उनके पिता से बात की तो उनके पिता का ये कहना था कि उसके भाइयों का झगड़ा हो रहा था, जो उसके देखिए हमारे साथ मोंटी और फरदीन दोनों लोग यहाँ पर मौजूद है, और जब वो वहां पर पहुंचा तो उसके चेहरे पर रंग लगा हुआ था। दरअसल उनका कहना है कि कुछ वहां से गणेश विसर्जन के लिए जा रहे थे और उनके साथ अरमान भी थोड़ी दूर गया था, जिन, जिसकी वजह से उसके ऊपर रंग लग गया था। और जब वो वापस लौट के आया तो वहां पर जो लड़के थे, जो मोंटी पर और फरदीन के ऊपर जिन्होंने हमला किया था, उन लड़कों ने कहा कि ये क्या हुलिया तुमने बना रखा है, और ये उनके पिता का कहना है कि ये कहने के बाद उन्होंने उस पर चाकू मारा, ये कहा कि तुमने ये रंग वंग क्यों लगा रखा है, और उसके बाद चाकू मारा। फरदीन हमारे साथ है, हम फरदीन से ही पूछते हैं, जब अरमान पहुंचा तो उसके पहले वहां क्या हो रहा था?
जी मैम,
कुछ नहीं, वो लड़के खड़े हुए थे वहाँ पर।
हाँ,
हाँ, फिर मोंटी भाई और अरमान भाई उधर की साइड खड़े हुए थे, तो मैं अन, अलग था, मैं चले गया था।
हाँ,
भैया ने घर पे भेजा कि तू घर जा, मैं घर पे चले गया था। तो उधर पार्क के अंदर जैसी लधेड़ भगती हुई आ रही ना, कम से कम भीड़ आ रही भगती हुई, तो मैंने देखा, मैंने भीड़ कैसी आ रही है। इतनी देर में तो उन्होंने चाकू चलाना स्टार्ट कर दिया।
वजह क्या थी जब आ, आ, उनके क्या वजह थी, झगड़ा शुरू क्यों हुआ?
झगड़ा इस मारे शुरू हुआ कि भैया ने बात करी उसके पापा से, शाहरुख से, उससे बात करी तो उसकी शाहरुख शाहरुख की बहन बहन का लड़का देख रहा था भैया को। भैया बोले क्या देख रहा है, तो उसने तू तड़ाके में कुछ जवाब दिया, तो भैया ने उसके दो चाटे मार दिए कि तेरे से बड़ा हूँ छोटा हूँ, बोल कैसे रहा है तू। तो इसी खार पे उन्होंने वो भगते हुए यही उधर की साइड गए, वो ऊपर गए, उन्होंने
और फिर जो अरमान के जो पिताजी हैं उनका कहना था कि उनसे बोला गया कि रंग क्यों लगा के आए, क्या हुआ था, ये क्या बात थी?
रंग वो तो अरमान भाई तो देखो बजरंग बली की पूजा भी करता था अखाड़े में, अखाड़े पहलवान था अरमान भाई।
तो जब वो आए तो क्या बोला उनसे?
कुछ नहीं, अरमान भाई ने बोल दिया भाई ये बात मत करे कर मेरे से बस।
यानी कि आरोपी और पीड़ित दोनों एक ही समुदाय के थे।